साधना और प्रेम को एक महीना हुआ था इस नई कॉलोनी में आए हुए। अभी ज़्यादा लोग नहीं बसे थे और जो परिवार थे भी वे अपने काम से काम रखते। हाँ, पड़ोस की मीना आंटी साधना को सचेत कर गई थी कि किसी भी अनजान व्यक्ति के लिए दरवाज़ा न खोले। प्रेम के माता पिता का देहांत हो चुका था। अपनी आगे की पढ़ाई उसने अपनी मासी के यहाँ रहकर की थी। फिर नौकरी लगने के बाद साधना से उसका परिचय हुआ। साधना उसे पहले ही नज़र में भा गई थी। साधना की माँ का देहांत बचपन में ही हो गया था। माँ विहीन संतान को पिता ने अपने स्नेह से सींचा था। सुंदर होने के साथ साथ उसमें संस्कारों का भी मिश्रण था। पिता की तबीयत खराब होने के कारण उसे अस्पताल में आना पड़ता था। प्रेम की सहायता से सभी काम आराम से हो गया, लेकिन प्यार का अंकुर दोनों के हृदय में प्रस्फुटित हो चुका था। साधना के पिता ने सहर्ष इस विवाह के लिए सहमति दे दी थी। कुछ रिश्तेदारों की मौजूदगी में दोनों विवाह बंधन में बंध गए थे। जीवन आराम से चल रहा था। शादी के दो सालों में नोक झोंक के सिवा और कोई झगड़ा नहीं था। इस बीच दो घटनाएँ घटी। साधना के पिता चल बसे और प्रेम का ट्रांसफ़र हो गया। दिल्ली में कुछ दिन तो घर व्यवस्थित करने में ही लग गए। आसपास का शांत माहौल साधना को बेहद सुकून देता। उस दिन शुक्रवार था। प्रेम के ऑफिस जाने के बाद घरेलू कामों को निपटाकर साधना बरामदे में आराम से कुर्सी पर बैठी मैगजीन के पन्ने पलटने के साथ ही अपने विचारों में खोई थी कि तभी एक आहट ने उसे चौंका दिया। कुछ घबराहट और मीना आंटी की हिदायत को ध्यान में रखते हुए साधना ग्रिल खोलकर गेट तक आई। पहले ही नज़र में वो साधना को माँ जैसी लगी, लेकिन अगले ही पल अपनी आवाज़ को कठोर बनाते हुए उसने आने का कारण पूछा। महिला ने उत्तर दिया, उसका नाम सुनीता देवी है, दिल्ली में रहती है, किसी काम से बाहर गई थी, आज ही वापस लौटी है। स्टेशन पर ट्रेन लेट होने की वजह से उसके बेटे समय पर नहीं पहुँचे। वह अकेली घर जाने के लिए निकली और रास्ता भटक गई। उम्र बढ़ने के साथ याददाश्त कमज़ोर हो गई है, कुछ देर बाद याद आ भी जाता है। साधना का मन पसीज गया। गेट खोलकर उसे बरामदे की कुर्सी पर बैठाया और एक ट्रे में पानी लेकर आई। सुनीता देवी ने एक मीठी मुस्कान के साथ साधना को देखा। साधना के साथ बातें करते हुए वह काफ़ी सहज हो चली थी, लेकिन साधना का दिमाग कहीं और ही दौड़ रहा था। उसने मोबाइल से प्रेम को संदेश भेज दिया कि वो जितनी जल्दी हो सके घर आ जाए। संदेश मिलते ही प्रेम घर पहुँचा। प्रेम ने एक शंकांकित नज़र सुनीता देवी पर डाली और वही सोफे पर बैठकर वही कहानी सुनी जो उन्होंने साधना को सुनाई थी। प्रेम को उस पर विश्वास नहीं हो रहा था। प्रेम अपने कमरे में चला आया। उसने इशारे से साधना को भी बुला लिया। कुछ देर तक दोनों गहन विचार करते रहे। फिर कुछ सोचकर पुलिस को फ़ोन किया। फ़ोन करके जैसे ही दोनों बाहर आए, सुनीता देवी तब तक डाइनिंग टेबल पर गर्मा गर्म चाय रख रही थी। उन्होंने कहा, पहले नाश्ता कर लो, बातें तो बाद में होती रहेंगी। नाश्ता खत्म होने से पहले ही पुलिस आ चुकी। फिर बहुत सारे प्रश्न किए एक साथ सुनीता देवी को झेलने पड़े। जैसे, अब तक उसके बेटे ने पुलिस में रिपोर्ट क्यों नहीं कराई? अगर ट्रेन लेट थी तो उसके बेटे ने पूछताछ विभाग में संपर्क क्यों नहीं किया? उनकी याददाश्त जब कमज़ोर है तो उन्हें अकेले यात्रा पर भेजने का क्या मतलब है? इतने सारे प्रश्न और जवाबदेही से सुनीता देवी घबरा कर रोते हुए कहने लगी कि वह चोर नहीं है, उन्हें सच में कुछ याद नहीं आ रहा है। यह वह सुबह तक यहाँ से ज़रूर चली जाएगी। साधना से उसका रोना देखा नहीं गया। उसने पुलिस वालों से कहा, हम सुबह खुद ही उन्हें छोड़ आएँगे। पुलिस चली गई, लेकिन प्रेम अभी भी असमंजस में ही था। रात का खाना भी सुनीता देवी ने आग्रह करके खुद ही बनाया और परोस कर खिलाया भी। गृहस्थी करते हुए साधना और प्रेम को ये सुख नहीं मिला था, इसलिए उन्हें भी अच्छा लगा। सुबह सात बजे प्रेम की आँख खुली। साधना अभी तक सो रही थी। वह हड़बड़ाकर उठा और दूसरे कमरे में सुनीता देवी को न देखकर उसका शक और पुख्ता हो गया। उसने सभी कीमती चीज़ों पर सरसरी निगाह डाली। सब चीज़ें अपने स्थान पर ही थी। वह बगीचे में गया तो ठगा सा रह गया। सुनीता देवी फूल चुन रही थी। लज्जित होकर वह अंदर आ गया। तब तक साधना भी उठ गई थी। नाश्ते के बाद उन्हें निकलना था। जाते समय सुनीता देवी रोने लगी। उन्हें साधना से स्नेह हो गया था। साधना की भी आँखें भर आई। प्रेम के साथ गाड़ी में बैठकर वह रास्ता बताती जा रही थी। एक बार फिर संदेह का बीज प्रेम के मन में पनपा कि वह कहीं याददाश्त जाने का नाटक तो नहीं कर रही थी। एक गली के मुहाने पर उन्होंने गाड़ी रोकने के लिए कहा और बोली, मैं यहाँ से चली जाऊँगी। प्रेम की इच्छा थी कि एक बार इनके परिवार को देख देखे, कम से कम इनके बेटों को तो एक बार हमारा धन्यवाद करना चाहिए। सुनीता देवी चुपचाप एक ओर बढ़ने लगी। प्रेम ने भी गाड़ी मोड़ ली, लेकिन कुछ दूर जाने पर उनका मन नहीं माना और प्रेम गाड़ी से उतरकर पैदल ही एक ओर चलने लगा। रास्ता वहीं खत्म होता है, इसलिए एक इसलिए वह बढ़ता गया। अचानक उसके कदम ठिठक गए। जिस तरह के घर का वर्णन सुनीता देवी ने किया था वह एक वृद्ध आश्रम था। गेट खुला हुआ था। प्रेम आगे बढ़ा। तभी बगीचे में एक बेंच पर उसे सुनीता देवी कई वृद्धाओं से घिरी हुई दिखाई दी। वह ध्यान से उनकी बातें सुनने लगा। सुनीता देवी बोल रही थी, मैंने झूठ बोला, लेकिन उस एक दिन में मैंने अपने बचे हुए दिनों की सारी खुशियाँ पा ली। मेरे बेटे ने तो बोझ समझ मुझे यहाँ ला पटका, एक बार हालचाल भी नहीं ले लेते। कल दुखी मन से मैं यहाँ से भी चली गई, लेकिन साधना और प्रेम ने मेरी अतृप्त इच्छाओं को पूरी कर दिया। पर एक ही दुख है कि मैंने उन भले लोगों को झूठ बोला, उन्हें धोखा दिया। इतना कहकर वह रोने लगी। प्रेम की भी आँखें भर आई। वह आगे बढ़ा और सुनीता देवी के कदमों के पास बैठ गया। अचानक प्रेम को सामने देख वह चौंक गई। प्रेम ने कहा, किसने कहा कि आप बोझ हैं? मुझे और साधना को आपकी ज़रूरत है।
अब आप हमारे साथ रहेंगी, किसी अनाप रिश्ते के साथ नहीं, बल्कि हमारी माँ बनकर। मुझे तो आपके बेटे पर तरस आता है जो इस ममतामयी माँ को यहाँ छोड़ गए। हमने भी आपको समझने में भूल की। चलिए, मैं आज ही अपनी माँ को यहाँ से ले जाऊँगा। सुनीता देवी उठकर खड़ी हुई और हँसते हुए बोली, लोग तो बच्चे गोद लेते हैं और तू मुझ बूढ़ी को ले रहा है। प्रेम ने हँसते हुए सुनीता देवी का हाथ पकड़ा और कहा, हाँ, और इस बच्चे को अब कभी झूठ नहीं बोलना पड़ेगा। सुनीता देवी की सहेलियाँ उन्हें खुशी से विदा कर रही थी। सभी की आँखें नम थी, मानो बोल रही हो, हम में से एक को तो इस अभिशप्त जीवन से मुक्ति मिली, वरना उम्र के इस मोड़ पर अपना घर होते हुए भी आश्रितों की तरह जीवन जीतना जीना कितना पीड़ादायक होता है। सुनीता देवी साधना से मिलने के लिए बेचैन थी।